गुरुजी, आज के इस अंक में हम ऐसे एक रोग या एक ऐसी समस्या के ऊपर बात करने जा रहे हैं जो बहुत मामूली होती है, लेकिन जब उसका दर्द उठता है तो ऐसा प्रतीत होता है कि केवल दर्द ही महसूस होता है, शरीर है या नहीं है और किसी चीज़ की चेतना नहीं रहती। वो है कान का दर्द। कान में जो दर्द उत्पन्न होता है उसमें सबसे बड़ा पॉइंट ये है कि ना तो उस कान के अंदर कोई चीज़ जा सकती है, ना उंगली जाती है, ना किसी चीज़ से हम उसको देख सकते हैं, हम उसको देख भी नहीं पाते हैं। तो कान के अंदर एकाएक दर्द उठना, कान के अंदर परेशानी होना किस तरीके का रोग है? क्योंकि कान जो है उसमें हम कोई छेड़खानी करते नहीं हैं, लेकिन उसके बावजूद भी अगर बेइंतहा दर्द उठता है तो उसकी वजह कौन-कौन सी हो सकती है?
देखो, कान में दर्द होने का एक कारण है, इसके भी अनेक कारण हैं।
अच्छा।
सबसे बड़ा कारण तो है कि मीठा खाने वाले जो ज़्यादा मीठा खाते हैं,
हम्म, हम्म।
इनका रक्त बढ़ जाता है, रक्त पित्त बोलते हैं उसको।
जी, गाढ़ा हो जाता है। जी।
और एक कान में बड़ी भयंकर दर्द देता है और कान में सूजन पैदा हो जाती है अंदर, और कई बार कान का पर्दा भी उससे फट जाता है, सुनाई देना भी कम हो जाता है।
हम्म, हम्म। जी, जी, जी।
दूसरा इसका कारण है कि कईयों को आदत होती है कि कोई भी चीज़ ली और कान में ऐसे घुमाते गए
जी।
और उसके कान के अंदर खरोच चली जाए और उसमें पस पड़ जाए तो भयंकर दर्द होता है। तीसरा कारण है इसका कि आपका नज़ला बिगड़ गया, बालों में गया तो बाल झड़ जाते हैं या सफ़ेद हो जाते हैं, आंखों पे आया तो लाइट चली जाती है, दांतों पे आया तो दांत आपके जवानी में ख़त्म हो जाते हैं, और कानों में गया तो इसमें बहुत भयंकर दर्द होता है, सुनाई देना बंद हो जाता है, और फिर कानों में भैं भैं सैं सैं वो आ जाती है। परंतु आपके कान में दर्द, सूजन या कीटाणु कीड़े भी पड़ते हैं कानों में, किसी कान से पस भी आती है।
जी।
इन सब चीज़ों का उपचार जो है एक ने हमारे पास आयुर्वेद में अनेक है, परंतु टीवी के माध्यम से जो अभी मैं आपको बताने जा रहा हूँ, यदि आप इसको ध्यानपूर्वक सुनते हैं, समझते हैं, लिख करके रखते हैं और कभी भी कान में तकलीफ हो जाए तो इसको बना के कान में डालते हैं तो डालने के पाँच सेकंड के अंदर दर्द बंद हो जाता है। और जब चार पांच बार आप दिन में डालते हैं और योग साथ करते हैं तो कितना भी पुराने से पुराना रोग आपका कान है समाप्त होता है। जिसको सुनाई नहीं पड़ता उसको सुनाई देना शुरू कर देता है। और यदि कान के अंदर कीड़े हैं तो कीड़े भी मर करके बाहर आ जाते हैं। इसके लिए तिल का तेल या सरसों का तेल ले लें आप। जैसे 100 ग्राम आपने तेल लिया तो पहले 100 ग्राम उसके अंदर लहसुन जलाना आपने छिल करके, वो भी पाँच पाँच या दस दस ग्राम करके, और इस तेल को गर्म करना आपने या तो स्टील की कढ़ाई हो या लोहे की कढ़ाई हो या फिर मिट्टी का कोई बर्तन हो। अमोनिया के बर्तन में इसको बिल्कुल नहीं उबालना, नहीं तो बजाय लाभ के हानि होगी। जब लहसुन आपका पूरा जल जाए उसके बाद अदरक का रस निकाल लें आप 50 ग्राम।
जी।
अब इस रस को उस तेल में डाल के धीमी आंच पे इतना पकाना कि तेल बचे, रस आपका सूख जाए। अब इसके बाद पाँच ग्राम लौंग, तीन ग्राम जायफल, पाँच ग्राम कड़वी कुट, पाँच ग्राम बच, ये सारी चीज़ें दरदरी कूट करके एक कपड़े की छोटी सी सूती की गांठ बांध के उस तेल के अंदर डाल के फिर इसको फिर उबालना है। अब आपका सौ ग्राम जो तेल था वो आपके पास रह जाएगा करीब तीस ग्राम, सत्तर ग्राम तेल इसमें जल जाएगा। अब ये तीस ग्राम तेल नीचे उतार करके जब पंद्रह से अठारह डिग्री गर्म रह जाए तो कपड़े की जो गांठ है उसको निकाल के और उसको अच्छी तरह निचोड़ रहे, उसके अंदर तेल नहीं रहना चाहिए। अब इस तेल को सूती कपड़े से छान करके नीले रंग की कांच की बोतल हो तो सोने पे सुहागा, नहीं तो आप प्लास्टिक का भी डब्बा ले सकते हैं नीले रंग का। अब इसके अंदर उसमें दो ग्राम देसी कपूर मिला के और इसको चालीस दिन तक धूप में रखना है। चालीस दिन के बाद फिर इसको फिल्टर करके ड्रॉपर में डाल लें। अब ये आपका चाहे पचास साल रहें, ये ख़राब नहीं होना।
जी।
जब भी किसी कान में किसी किस्म का दर्द हो, कोई चीज़ कान में अंदर चली जाए, तो इस तेल की चार बूंदें कान में डाल के और कान में बाहर से रुई लगा दे और मुँह ऐसे चलाएँ जैसे खाना खा रहे हैं। तो कान में तेल डालने से दो सेकंड के अंदर तो दर्द खत्म हो जाएगा। अब इसके अंदर यदि किसी किस्म का कीटाणु तो मर जाएगा।
जी।
और यदि आपका नज़ला सूखा हुआ है तो जैसे चिकनी मिट्टी पे पानी डाल के उसमें दलदल बन जाती है, ऐसे उसकी दलदल बन के जब आप दो घंटे बाद रुई को किसी सिलाई में लगा कर से साफ करेंगे तो उसके साथ जैसे कीचड़ में पाँव लिपट जाते, ऐसे सारी रुई में वो उसका कान का जो भी मवाद था सब रुई के साथ आ जाएगा। फिर तीन चार बार ऐसे रुई लगा के साफ करके फिर आप उसके बाद बाहर रुई रखनी, ताकि इसमें हवा जाएगी तो आपको दर्द बढ़ेगा, हवा नहीं ज़्यादा जानी चाहिए। फिर चार घंटे बाद फिर दोबारा ऐसे डालना और दस मिनट बाद फिर कान को साफ करना। यदि ये क्रिया आप एक हफ्ता लगातार कर लेते हैं तो आपका ये रोग चाहे बीस साल पुराना है, चाहे पस आती है, चाहे दर्द रहता है, चाहे सही सही की आवाज़ें आती हैं, सब चीज़ें इससे ख़त्म हो जाती है। और कानों की स्मरण शक्ति ऐसे बढ़ती है, यदि सुई भी फर्श पे गिरती है तो उस भी आवाज़ को अनुभव करके कहेगा इतने दूर पे कोई चीज़ गिरी है। तो ये कानों के लिए बहुत हितकारी है। ऐसे तो हमारे पास रोग एक और दवाइयाँ अनेक हैं, परंतु समय को मध्यम नज़र रखते हुए तरीका वही अपनाना चाहिए छोटे से छोटा है, आसान से आसान है। जो तरीके थोड़े सख्त हैं वो कभी नहीं अपनाने चाहिए। परंतु मैं टीवी के माध्यम से छोटे से छोटे उपाय बताता हूँ। किताबों में मैंने लंबे उपाय भी लिखे, छोटे भी लिखे हैं। मेरी किताबों की विशेषता है कि यदि आप एक घंटा प्रतिदिन इन किताबों को पढ़ते हैं और बताए गए नुस्खों को अपनाते हैं तो एक साल में जो एमडी डॉक्टर है, एलोपैथिक, आयुर्वेदिक, यूनानी, होम्योपैथिक, उसको आप कहेंगे ये कोई भी रोगी आए कि आप बैठिए, मैं इसका उपचार करता हूँ। और जो उसने बीमारी बताई उसके अनुसार जो मैं नुस्खे बताता हूँ उसको अपनाते हैं, देते हैं, तो पाँच मिनट के अंदर रिजल्ट आ जाता है। कितना भी पुराने से पुराना रोग है, जो मैं आपको नुस्खे बताता हूँ, ये रोग जैसे पानी में से केंचुआ मछली निकाल लेता है, ऐसे रोग को समाप्त कर देती है।